नमस्ते दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे book summary Adda YouTube channel पर। यहाँ पर आपको बहुत सारी बुक्स का ज्ञान मिल जाता है जिससे आपकी लाइफ इंप्रूव हो सके। तो चलिए आज की book summary स्टार्ट करते हैं।
अपने बिजनेस को सपोर्ट करने वाला बेस्ट Podcast बनाने के लिए ज़रूरी है कि आप अपने गोल्स को क्लियर रखें। सबसे पहले हम आपको ये क्लियर कर दें कि आखिर Podcast होता क्या है, क्योंकि इस समरी के दौरान हम बहुत बार इस वर्ड का यूज करने वाले हैं। Podcast डिजिटल ऑडियो फाइल्स का एक कलेक्शन होता है जो कि इंटरनेट के हेल्प से डाउनलोड किया जा सकता है। अब आपको लग रहा होगा कि इंटरनेट पर तो ऐसे बहुत से Podcast मौजूद होंगे जो कि सिमिलर हों। बिल्कुल, ऐसे बहुत से सिमिलर Podcast इंटरनेट पर मौजूद हैं, लेकिन हम सभी को पता है कि हमें किस तरह का Podcast पसंद है। हमें जो पसंद है वो हमारे लिए सबसे अलग है। अब इम्पॉर्टेंट ये है कि हम इस सभी Podcast की सक्सेस से क्या सीख सकते हैं। सभी Podcast में एक चीज़ सिमिलर होती है और वो ये कि उन सब में गोल्स क्लियर तरीके से डिफाइन होते हैं। और अगर आप भी अपने लिए Podcast क्रिएट करने की सोच रहे हैं तो ज़रूरी है कि आप भी इस रूल को फॉलो करें। आपका Podcast ऐसा होना चाहिए जो कि आपके बिजनेस को सपोर्ट करे। हालांकि ये अपने आप नहीं होगा। अगर आप एक अच्छा प्रोग्राम बनाना चाहते हैं तो आपको ये क्लियर होना चाहिए कि आपको क्या अचीव करना है। आपके माइंड में आपका अल्टीमेट गोल बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। एग्जाम्पल के लिए सोचिए कि क्या आप ऑनलाइन सेल से डायरेक्ट इनकम जनरेट करना चाहते हैं या फिर आपका कोई लॉन्ग टर्म का प्लान है। आपका ऑब्जेक्टिव जो भी हो, अपनी Podcast को डिज़ाइन करने के लिए ज़रूरी है कि आपका गोल आपके माइंड में क्लियर हो। उसके बाद ज़रूरी है कि आप अपने गोल को कंटेंट के साथ सही से कनेक्ट करें। याद रखिए कि लोग सिर्फ कंटेंट देखना चाहते हैं। अच्छा कंटेंट हमेशा सुनने वाले का ट्रस्ट गेन करता है। अगर आप अपनी Podcast की हेल्प से ऐसा कर पाते हैं तभी आप अपने गोल्स की तरफ कदम बढ़ा पाएंगे। कंटेंट और गोल एक दूसरे के साथ ही होते हैं। अगर आपकी Podcast में कंटेंट अच्छा है लेकिन उसका आपके गोल से कोई कनेक्शन नहीं है तो इससे आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा। और अगर कनेक्शन है लेकिन कंटेंट ही खराब है तो भी कोई फ़ायदा नहीं होगा। अपने फेवरेट Podcast के बारे में सोचिए और फोकस करिए कि वो किस तरह अपने कंटेंट को अपने गोल से कनेक्ट करते हैं। इससे शायद आपको कुछ हेल्प मिले। अगर आपको एक पॉपुलर Podcast क्रिएट करनी है तो आपको ये जानना ज़रूरी है कि लोग आखिर Podcast सुनते क्यों हैं। सभी Podcast में एक चीज़ कॉमन होती है और वो ये है कि उनके पास एंगेज्ड ऑडियंस होती है। अब आप सोच रहे होंगे कि एंगेजमेंट क्या होता है। एंगेजमेंट का मतलब होता है कि लोग आपकी बात को सुनें और उसको शेयर करें और लोगों से उसके बारे में बातें करें। लेकिन यहीं पर बात थोड़ी बिगड़ती है। इंटरनेट पर सुनने के लिए न जाने कितना डेटा अवेलेबल है, तो आप यूनिक कैसे रहेंगे? इस समरी में हम आपको यही बताने वाले हैं कि किस तरह से आप अपनी ऑडियंस को एंगेज कर सकते हैं।
पहले एक सिंपल सवाल सुनिए, हम podcast ऑडियंस के बारे में क्या जानते हैं? हमें बस इतना पता है कि वो भी इंसान है, हमारी तरह ही उनके पास उनके अपने काम हैं। इसका मतलब है कि उनके पास टाइम लिमिटेड है। जब भी वो किसी podcast को सुनने जाते हैं तो सबसे पहले उनके मन में यही सवाल रहता होगा कि आखिर इस podcast से मुझे क्या फ़ायदे होने वाले हैं। ये इम्पॉर्टेंट भी है क्योंकि बहुत सारे podcast अवेलेबल हैं ऑनलाइन, हम सब तो सुन नहीं सकते। हालांकि इस बात में भी पूरी सच्चाई है कि अभी भी ग्रोथ करने के चांस उस फील्ड में मौजूद हैं, लेकिन कंपटीशन बहुत हाई है। अगर आप चाहते हैं कि लोग आपकी podcast को सुनें तो ज़रूरी है कि आप अपनी podcast की हेल्प से उनकी लाइफ में कुछ वैल्यू ऐड करें। हो सकता है आप अपनी podcast के ज़रिए उनको एंटरटेन करें, कुछ लर्न करा रहे हैं या फिर उनके लिए सोशल कनेक्शन जनरेट कर रहे हैं। कुछ भी हो सकता है, लेकिन आपकी podcast से उनको बेनिफिट होना चाहिए। आपको सिर्फ इस बात पर फोकस नहीं करना है कि आपकी podcast सुन कौन रहा है, बल्कि ये भी जानना है कि उसे किस तरह से सुन रहे हैं। कुछ लोग कंप्यूटर पर सुनते हैं, कुछ अपने स्मार्टफोन पर। अगर आप इस चीज़ पर फोकस नहीं करेंगे तो हो सकता है कि आप पोटेंशियल लिसनर्स से दूर रह जाएं। अगर आपका podcast ज़्यादा लंबा है तो भी हो सकता है कि ज़्यादा लोग उसको ना सुनें। इस प्रॉब्लम को अवॉइड करने के लिए आप एक एक्सरसाइज की हेल्प ले सकते हैं। सबसे पहले उन अलग-अलग तरह के लोगों के बारे में सोचिए जो कि आपकी ऑडियंस का हिस्सा बनने वाले हैं। अब उन सभी को नाम दीजिए और खुद से सवाल करिए कि उनके गोल्स क्या हैं, उनका स्केड्यूल क्या है, उनकी सोशल मीडिया चॉइसेस क्या हैं। क्या आपका फॉर्मेट उन अलग-अलग तरह के लोगों को सूट करता है? ऐसा भी नहीं है कि आप सबको हमेशा खुश रख सकें, क्योंकि सबकी चॉइस डिफरेंट होती है। लेकिन इस एक्सरसाइज से आप एक स्ट्रैटेजी डेवलप कर सकते हैं जो एक अच्छी podcast जनरेट करने में आपकी हेल्प करेगी। ऑडियंस बिल्ड करने का सिंपल मतलब यही होता है कि आप अपने लिसनर्स को कुछ ऐसा रीज़न दें जिससे कि वो आपके साथ स्टिक करें। मान लीजिए आपकी podcast रेडी है और रन कर रही है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, लेकिन इसके बाद भी आपको एक लंबा सफ़र तय करना है। अब आपको नीड है एक स्ट्रॉन्ग फैन बेस की। तो आखिर आप किस तरह से अपने आइडिया को एक लार्ज और लॉयल ऑडियंस में कन्वर्ट करेंगे? सबसे पहले बात करते हैं डिस्कवरी की, कि किस तरह से लिसनर्स आप तक पहुंचेंगे। डिस्कवरी डिपेंड करती है कीवर्ड्स और सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन जैसे कुछ फैक्टर्स पर। अगर कोई इंसान आपके टॉपिक से रिलेटेड कुछ सर्च करता है तो ज़रूरी है कि आपका वेब पेज सबसे पहले उसके सामने आए और उसके लिए इम्पॉर्टेंट है कि आपके पास एक अच्छा वेब पेज हो।
एक अच्छा वेब पेज वही होता है जो रेगुलर बेसिस पर अपडेट होता रहता है और मेटा टैग्स कंटेन करता है। मेटा टैग का मतलब है कि ऐसे कुछ टेक्स्ट जो कि यूज़र को बताएं कि आखिर कौन सा एपिसोड किस टॉपिक के ऊपर है। ऐसा करने से आप लोगों के लिए अपनी podcast तक पहुंचने के सफ़र को आसान बना पाएंगे। हालांकि ये भी ज़रूरी नहीं है कि हर कोई सर्च इंजन की हेल्प से आपके podcast तक आए। कुछ लोग पॉडकैचर जैसी चीज़ों का यूज़ करते हैं। ये एक प्रोग्राम है जहां से podcast को डाउनलोड किया जा सकता है। अपने लिसनर्स तक पहुंचने के लिए ज़रूरी है कि आप अपना podcast प्रोफेशनल और डिस्क्रिप्टिव रखें। भीड़ से अलग दिखने के लिए आपका podcast आपकी हेल्प करेगा। चीज़ों को स्पेसिफिक रखने की कोशिश करें। यहाँ पर ज़रूरी है कि आप अपनी चॉइस पर ट्रस्ट रखें और कोशिश करें कि अपनी ऑडियंस को वो वैल्यू प्रोवाइड करें जिसकी उनको तलाश है। सबसे लास्ट में आता है कंसिस्टेंसी। इसमें बात आती है फॉर्मेट की। podcast में सिंगल पर्सन की ऑडियो को डाला जा सकता है या फिर दो लोगों की कॉन्वर्जेशन को, या फिर ग्रुप डिस्कशन भी podcast का पार्ट हो सकता है। आप अपने podcast को वकीली शो के तौर पर पेश कर सकते हैं, लेकिन कोशिश करें कि मंथ में एक बार नॉर्मल फॉर्मेट में चेंज करके एक इंटरव्यू लोगों को सुनाएं। कोशिश करें कि आपके लिसनर्स कंफ्यूज ना हो और ना ही डिसअपॉइंट हो। जब आप कुछ इंटरव्यूज जैसे ऑडियंस के सामने पेश करते हैं तो वे उनके लिए अनएक्सपेक्टेड होते हैं। आपका कॉन्सेप्ट और आपकी इंटरनेट प्रेजेंस लोगों को आपकी ओर खींचेगी, लेकिन आपका कंसिस्टेंट वर्क आपकी ऑडियंस को होल्ड करेगा। बेस्ट podcast क्रिएट करने के लिए ब्रांडिंग और वर्ड ऑफ माउथ आपकी हेल्प कर सकते हैं। आप कितनी फास्ट तरीके से ग्रो कर सकते हैं, कैसे आप ज़्यादा से ज़्यादा लिसनर्स को अट्रैक्ट कर सकते हैं। क्या कीवर्ड और एक अच्छा वेब पेज इसके लिए काफ़ी है? बिल्कुल नहीं। अपनी ऑडियंस बिल्ड करने के लिए आपको चीज़ों को नेक्स्ट लेवल पर ले जाना होगा। बात करते हैं ब्रांडिंग की। आपके शो का स्टार्ट ऐसा होना चाहिए जो कि एक अच्छा इंप्रेशन लोगों पर क्रिएट करे। कोई अच्छा टाइटल या आर्टवर्क या फिर अच्छा ऑडियो इंट्रोडक्शन आपके यूजर्स को प्रोफेशनल फील दे सकता है। शुरुआत में ही आपके लिसनर्स को ये समझ आ जाना चाहिए कि आपका शो किस चीज़ से रिलेटेड है। एपिसोड के एंड को ब्रांडिंग के लिए यूज़ किया जा सकता है। एंड में आप लिसनर्स को कोई कांस्टेंट ऑडियो सुना सकते हैं या फिर आप अपनी अगली podcast का एक ऑडियो टीजर भी सुना सकते हैं। अपनी फेवरेट podcast के बारे में सोचिए। क्या उनका इंट्रोडक्शन और एंड पार्ट आपको एक्साइट करता है? क्या उनका थीम सॉन्ग आपके चेहरे पर स्माइल लेकर आता है? अगर हाँ, तो आपको भी कुछ ऐसा ही करना है। अब बात करते हैं एडवर्टाइजिंग की। किसी भी podcast के लिए बेस्ट एडवर्टाइजमेंट कोई पेड एड नहीं, बल्कि वर्ड ऑफ माउथ होता है। वर्ड ऑफ माउथ यानी कि जब लोग अपने मुंह से दूसरों के सामने किसी चीज़ की तारीफ करते हैं। रेगुलर एडवर्टाइजिंग से बेहतर वो है जब लोग अपने दोस्तों और करीबी लोगों से आपके podcast के बारे में बताते हैं।
तो आप ये किस तरह से करेंगे कि लोग आपके podcast के बारे में बात करें? सबसे पहले आपको ये मेक श्योर करना होगा कि आप अपने लिसनर्स को अच्छा एक्सपीरियंस प्रोवाइड कर रहे हैं। आप इन्फ्लुएंसर्स के साथ जुड़कर चीज़ों को और फास्ट बना सकते हैं। हो सकता है कि आपकी podcast जिस फील्ड से रिलेटेड है उससे रिलेटेड एक्सपर्ट्स आपकी पहचान के हैं और पॉसिबल है कि उनको ज़्यादा लोग जानते हैं और सुनते हैं। ये सब एक ग्रेट इंटरव्यू की हेल्प से ही पॉसिबल है। स्टार्टिंग में ही सबसे बड़े इन्फ्लुएंसर्स से कनेक्ट ना हो, पहले छोटे इन्फ्लुएंसर्स के साथ एक्सपीरियंसेस हासिल करें और फिर बड़े इन्फ्लुएंसर्स के पास जाएं। इस प्रोसेस के दौरान अपनी इंटरव्यू स्किल्स को बेहतर करें। इसके लिए आप अपने फेवरेट इंटरव्यू लेने वाले व्यक्ति को सुन सकते हैं और फोकस करिए कि वो क्या अलग कर रहे हैं, किस तरह से वो अपने गेस्ट को कंफर्टेबल करते हैं। अगर आपके गेस्ट आपसे खुश रहते हैं तो वे बाहर जाकर दूसरों से आपकी तारीफ ही करेंगे। राइट टूल्स की हेल्प से आप कम एफर्ट लगाकर भी हाई क्वालिटी podcast प्रोड्यूस कर सकते हैं। अब मान लीजिए कि आपके पास एक अच्छा कॉन्सेप्ट है और आपको ये भी पता है कि अपने लिसनर्स तक उस आइडिया को पहुंचाने के लिए बेस्ट फॉर्मेट क्या है। इसके अलावा आपके पास वो इन्फ्लुएंसर्स भी अवेलेबल हैं जो आपकी ऑडियंस को ग्रो करने में हेल्प करेंगे। अगर इतना सब रेडी है तो ये काफ़ी अच्छी बात है। अब ज़रूरी ये है कि आपका शो अच्छा साउंड करे। हम आपको बताते हैं ऐसा कैसे पॉसिबल है। इस चीज़ को हासिल करने के लिए किसी तरह का रॉकेट साइंस नहीं चाहिए, बस आपको चॉइस बनानी आनी चाहिए। आपको एक ऐसी ट्रिक पिक करनी है जो आपके लिए वर्क करे और इसके लिए आपको थोड़ा एनालिसिस करना होगा। जब भी आप रिकॉर्डिंग करते हैं तो दो जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर्स होते हैं वो होते हैं किस माहौल में आप रिकॉर्ड कर रहे हैं और रिकॉर्डिंग के लिए किस तरह का माइक्रोफोन यूज़ कर रहे हैं। एक बात याद रखिए कि हो सकता है आपके पास रिकॉर्ड करने के लिए बेस्ट माइक्रोफोन अवेलेबल हो, लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा अगर माहौल सही नहीं रहेगा। माहौल से हमारा मतलब है शांति वाला वातावरण। आपको बाहर की आवाज़ों को कम से कम रखना है। इस चीज़ को आप टेस्ट भी कर सकते हैं। पहले अगर आपके यहाँ पर बाथरूम में टाइल्स लगे हों तो वहाँ पर कुछ रिकॉर्ड करिए, उसके बाद बाहर आके रूम में कुछ रिकॉर्ड करिए, आपको डिफरेंस साफ नजर आएगा। अब बात आती है माइक्रोफोन की। आपका माइक्रोफोन कैसा होना चाहिए ये इस बात पर डिपेंड करता है कि आपको उसका यूज़ कैसे करना है। एग्जाम्पल के लिए बात करते हैं लेवेलियर माइक की। ये पोर्टेबल होते हैं और इंटरव्यू जैसी चीज़ों के लिए बेस्ट होते हैं। उसके बाद होते हैं यूएसबी माइक्रोफोन्स, जिनको आप आसानी से कंप्यूटर में लगाकर अपना काम कर सकते हैं। ऐसे अलग-अलग तरह के माइक्स मार्केट में अवेलेबल हैं। आपको अपनी यूज़ के अकॉर्डिंग चूज़ करना होगा। एक बार आपने अपना रिकॉर्डिंग सेटअप सॉर्ट कर लिया, उसके बाद आपको एडिटिंग पर काम करना है। एडिटिंग परफॉर्म करने के लिए भी मार्केट में बहुत सारे टूल्स अवेलेबल हैं। उन सभी को आप लर्निंग के लिए यूज़ कर सकते हैं।
अपनी podcast में से फालतू के नॉइजेस को हटाना काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग होता है, उसमें काफ़ी एफर्ट लगता है। एडिटिंग हमेशा इस बात को ध्यान में रखकर करिए कि आपके लिसनर का टाइम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको उसे वेस्ट नहीं करना है। आप जो कंटेंट शेयर करने जा रहे हैं वो बासी या फिर कहीं पुराना नहीं होना चाहिए। मान लीजिए आपके podcast की सारी तैयारी हो गई है, आपके पास दो होस्ट भी अवेलेबल हैं जो कि काफ़ी अच्छे हैं, आपके पास कुछ रिकॉर्डिंग भी है जिन्हें आप अरेंज करने जा रहे हैं। एक बात और अब आपको ध्यान में रखनी है और वो ये है कि आप जिस भी टॉपिक पर podcast करें या इंटरव्यू करें, उन सभी का आपके विजन से कोई ना कोई कनेक्शन होना चाहिए। ज़रूरी नहीं सब कुछ लिसनर्स को ध्यान में रखकर किया जाए, कुछ चीज़ें हमें अपने प्रॉफिट के लिए भी करनी है। एक और बात पर हमेशा फोकस रखिए कि आपका कंटेंट ही आपकी वैल्यू है। अगर आप सही तरह से कंटेंट क्रिएट नहीं करेंगे तो फिर सुनने वाला कभी भी दूसरे कंटेंट पर स्विच कर सकता है। इसलिए आपको ऐसा कुछ क्रिएट करना है जो आपके ऑडियंस को खुश भी रखे और एंगेज्ड भी। हो सकता है कि आपके पास ऐसे में आइडिया की कमी होने लगे, तो घबराने की नीड नहीं है। आपको बस अपने सेंसेस ओपन रखने हैं। चीज़ों को सर्च करिए, सोशल एंगेजमेंट जनरेट करिए और चीज़ों को एनालाइज करिए। अपनी ऑडियंस को जानने के लिए ज़रूरी है कि आप उन्हें सुनें। अपने एरिया को जानने का मतलब है पढ़ना और सुनना। ऑडियंस मौजूद ही इसलिए होती है ताकि उनको एंटरटेनमेंट मिले, उनको किसी चीज़ में एंगेज किया जाए और उन्हें कुछ सीखने के लिए मिले। आपके हर podcast का प्राइमरी गोल भी यही होना चाहिए। पूरी podcast के दौरान इस चीज़ से अपना ध्यान ना हटने दें। हाँ, स्पॉन्सर मैसेज आप बीच-बीच में डाल सकते हैं। अगर आपका फोकस वैल्यू पर रहेगा तो ऑडियंस से आप जो भी करवाएंगे उन्हें वो एडवर्टाइजिंग नहीं लगेगा, उन्हें लगेगा कि वो आपसे कनेक्ट हो रहे हैं। अपने लिसनर्स के बिहेवियर को ट्रैक करके आप उनके प्रेफरेंसेस के बारे में जान सकते हैं। आपकी podcast कहाँ पर सुनी जाएगी? लाजमी है कि आपके podcast एप्लीकेशन पर, पर वो आएगी कहाँ से? इसके लिए आपको नीड होगी आरएसएस फीड्स की और इसके अलावा आपको वेब स्पेस की भी ज़रूरत होगी अपनी फाइल्स अपलोड करने के लिए। आप अपनी फाइल्स खुद होस्ट कर सकते हैं, पर यह काफ़ी एक्सपेंसिव हो सकता है कुछ लिमिटेशंस की वजह से। अगर 30 एमबी की फाइल को बहुत बार डाउनलोड किया जाता है तो इस वजह से आपको प्रोवाइडर को काफ़ी बिल देना पड़ सकता है। अच्छी बात यह है कि इस तरह की बैंडविड्थ को हैंडल करने के लिए बहुत सारी सर्विसेज अवेलेबल हैं और उनके पास ऐसे बहुत से टूल्स हैं जिनकी हेल्प से आप अपनी ऑडियंस को जान सकते हैं। अगर आपका होस्टिंग प्रोवाइडर अच्छा है तो आपको मंथली फीस देने में कोई दिक्कत नहीं होगी। होस्टिंग प्रोवाइडर का काम होता है आपके शो को अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स पर डिस्ट्रीब्यूट करना, सोशल मीडिया पर आपके कंटेंट को पुश करना, डाउनलोड स्टेटस को ट्रैक करना और हाँ, इसकी कोई डाउनलोड लिमिट भी नहीं होती।
ये जो स्टैट्स प्रोवाइड करता है, वो भी काफ़ी वैल्यूएबल होता है। अगर आप अपनी ऑडियंस को जानते हैं तो इसका मतलब आपको पता है कि उनको कौन सा टॉपिक पसंद है और कैसे उनको एंगेज रखा जा सकता है। स्टैट्स आपको सिर्फ इतना नहीं बताते कि आपके podcast को कितने लोगों ने डाउनलोड किया, बल्कि आपको ये भी पता चलेगा कि वो लोग कहाँ से हैं, आपकी ऑडियंस कितनी बड़ी है, क्या वो ग्रो कर रही है या कम हो रही है, और कौन-कौन से कंट्री से लोग आपसे कनेक्टेड हैं। इस तरह की इन्फॉर्मेशन आपको होस्टिंग प्रोवाइडर से मिलने वाली है। कुछ-कुछ प्रोवाइडर्स तो ये भी बताते हैं कि आखिर लिसनर ने पूरी podcast सुनी या फिर बीच में ही छोड़ दी। इस सब तरह के इन्फॉर्मेशन को ध्यान में रखकर आप अपनी नेक्स्ट podcast में उनके अकॉर्डिंग कुछ बदलाव ला सकते हैं। डायरेक्ट ऑडियंस एंगेजमेंट को कभी भी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो सबसे इम्पॉर्टेंट है। इसके लिए आप अपने ब्रांड को अलग-अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जैसे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर प्रमोट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको सुनने वालों से डायरेक्ट फीडबैक मिलेगा। एक बात और ध्यान में रखिए कि सोशल मीडिया को गलत वे में भी यूज़ किया जा सकता है। शेयर करने से पहले खुद से एक बार ये सवाल ज़रूर करें कि क्या जो कंटेंट आप शेयर करने जा रहे हैं वो सही है या नहीं, और क्या वो आपके ब्रांड को रिप्रेजेंट करता है। अगर आपको अच्छा नहीं लग रहा तो ज़रूरी नहीं कि उसको शेयर किया ही जाए। अगर आपको अपनी podcast की हेल्प से अपने बिजनेस को सपोर्ट करना है तो उसके लिए ज़रूरी है कि आपकी podcast रेवेन्यू जनरेट करे। टाइम इज़ मनी. अगर आप अच्छी podcast क्रिएट कर रहे हैं और उसकी वजह से बार-बार आपकी ऑडियंस आपकी तरफ अट्रैक्ट हो रही है, तो ये समझ लीजिए कि अब उसकी हेल्प से पैसे कमाने का टाइम आ गया है। हालांकि ये कुछ चीज़ों पर डिपेंड करता है। हर podcast से पैसे नहीं कमाए जाते और पैसे कमाना आपका अल्टीमेट गोल होना भी नहीं चाहिए। याद रखिए, होस्टिंग से लेकर वेबसाइट तक आपके podcast को रन करने के लिए जिन जिन चीज़ों की नीड होगी, सबका कुछ न कुछ प्राइस होता है। अब हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि किस तरह से आपको अपनी इन्वेस्टमेंट और रेवेन्यू को मैनेज करना है। आप अपनी podcast के बीच-बीच में एडवर्टाइज करके पैसे कमा सकते हैं। कुछ एडवर्टाइजमेंट्स नेटिव होती हैं और कुछ नॉन नेटिव। नेटिव वो होते हैं जो कि सुनने में ऐसे लगेंगे कि वो आपके podcast का ही पार्ट हैं। नॉन नेटिव थोड़े अलग होते हैं। नॉन नेटिव तभी वर्क करते हैं जब आपके पास ज़्यादा बड़ी ऑडियंस हो। आप अपने स्टैट्स का यूज़ करके अपनी ऑडियंस के पसंद के अकॉर्डिंग एड्स चुन सकते हैं, क्योंकि अगर आप कोई भी एडवर्टाइजमेंट करने लगेंगे तो शायद एडवर्टाइजर्स ज़्यादा दिन तक आपके साथ नहीं रह पाएंगे, क्योंकि उनको रिजल्ट चाहिए होता है। पैसे कमाने का एक और मेथड ये है कि आप मर्चेंडाइज सेल कर सकते हैं। इससे ब्रांड अवेयरनेस भी इंक्रीज होगी। एक टी शर्ट जिस पर आपकी podcast का नाम हो, कई बार आपको बहुत सारे नए यूजर्स दिला सकती है।
एक बात हमेशा ध्यान में रखिए कि मर्चेंडाइज सेल करना कभी-कभी फुल टाइम जॉब भी बन सकता है, इसलिए ज़रूरी है कि आप ऑन डिमांड चीज़ों को प्रोड्यूस करें और उसको सेल करें। आप थर्ड पार्टी से मैन्युफैक्चरिंग का काम करवा सकते हैं, इससे आपके सर से कुछ टेंशन खत्म होगी। रेवेन्यू जनरेट करने के लिए एक और अप्रोच ये हो सकता है कि आप अपनी ऑडियंस से अपने कंटेंट के लिए चार्ज करें। ऐसी बहुत से चैनल्स हैं जो कि यूजर्स से कंटेंट के लिए चार्ज करती हैं और फिर उन्हें रिवॉर्ड भी करती हैं। इस मॉडल की वजह से बहुत से लोग फुल टाइम पॉडकास्टर्स भी बन गए हैं। आप कौन सा वे चुनते हैं ये इस बात पर डिपेंड करता है कि आपकी ऑडियंस कैसी है और आपका कंटेंट कैसा है। हो सकता है आपको सही मॉडल फाइंड करने में थोड़ा टाइम लग जाए, लेकिन इससे आपको फ़ायदा भी होगा और आपको ग्रोथ देखने को मिलेगी। कुल मिलाकर अगर आप एक सक्सेसफुल पॉडकास्टर बनना चाहते हैं तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप अपनी ऑडियंस और उनकी पसंद को समझें। इमेजिनरी लिसनर्स से शुरू करके आप सोशल मीडिया और स्टैट्स का यूज़ करके लिसनर्स के बारे में सही से जान सकते हैं। आपको बस कंसिस्टेंट रहना होगा। उसके बाद आप अपने लिसनर्स की लॉयल्टी का यूज़ करके अपनी अल्टीमेट गोल तक पहुंच सकते हैं। याद रखिए, अच्छी podcast ही ऑडियंस के साथ अच्छा रिलेशनशिप जनरेट कर सकती है।
उम्मीद करते हैं आपको हमारी यह book summary पसंद आई होगी और अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आप हमारे नए वीडियोस से अपडेट रह सकें। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।